चलिए देखते हैं। वैसे इस टाइप के क्वेश्चंस ना जो आपके सामने लास्ट क्लास में जितना भी कर लिया हमने, इस टाइप के क्वेश्चन 2022 में पहली बार आया। बस एक बार क्वेश्चन आया था जब पेपर बहुत टफ बना था 2022 का। 2022 का अगर आप पेपर उठा के देखोगे ना तो हर क्वेश्चन में आपको ऐसा लगेगा यार ये करेंगे कैसे। और 2022 के अंदर 21 और 22 दोनों में एमसीक्यू भी बहुत पूछे गए थे, मतलब 40-40 नंबर के एमसीक्यू पूछ लिए गए थे उसमें। फाइनल अकाउंट का क्वेश्चन नहीं आया, फाइनल अकाउंट का पूरा एमसीक्यू आ गया, ठीक है ना। तो वो पेपर वैसा आया था, उसमें से एक ये क्वेश्चन आया था, तो इसको समझ लेते हैं। क्वेश्चन था इजी, लेकिन अगर आपने पहले कभी इस टाइप के क्वेश्चन नहीं किए हैं तो मुश्किल लगेगा। बाकी जो इससे पहले भी हमने टॉपिक किया है ESOP, उससे तो आसान है ये, लेकिन इस टाइप का पहले नहीं किया तो मुश्किल लगता है। तो ये कहता है कि भैया एक चार को एक ग्रांट दिया इसने, कब दिया समझना, एक चार, एक चार दो हजार अठारह में बोला भैया हम ना सौ ऑप्शन देंगे, इक्कीस सौ एम्प्लॉई है, जो एम्प्लॉई है वो कितने हैं इक्कीस सौ, और मैंने बोला सभी को मैं देने वाला हूं सौ सौ शेयर, ठीक है, सभी को क्या देंगे सौ सौ शेयर। हमने ये एग्रीमेंट डेट पे डिसाइड कर ली ये बात कि भाई इस तरीके से इस तरीके से रहने वाली है सारी चीजें। आगे हमने देखा कि यहाँ पे हुआ ऐसा जिसका हम देंगे आपको 240 में, और when the market price 360, मतलब भाई तुझे ये जो शेयर दिया जाएगा ये दिया जाएगा एट द रेट, और जो कि मार्केट प्राइस है, तो अगर मैं यहाँ पे लॉस एक्सपेंस को एक्सपेंस बुक करूं तो एक्सपेंस क्या होता है, मार्केट प्राइस और जितना दिया है वो हमारे लिए एक्सपेंस माना जाता है। तो एक सौ बीस रुपए का यहाँ पे हमारे लिए एज अ एक्सपेंस लॉस है जिसको हमें बुक करना है। अगर दो साल है तो दो साल में बुक कर देंगे, पांच साल है तो पांच साल में बुक कर देंगे, सिंपल सा तरीका है। कहता है the vesting date, vesting date मतलब भैया इकतीस मार्च 2020 तक का है vesting date, and excise date इकतीस मार्च 2022। अब यहां पे थोड़ा सा ध्यान देना है, हमने 2018 में डील किया तो 18 19, फिर आएगा 19 20, और हमारा 31 मार्च 2020 में वेस्टिंग डेट आ गया। और इसके बाद वो कहता है कि एक्साइज डेट, एक्साइज डेट क्या होता है, जिस दिन उसे खरीदने को समय दिया गया, तो वो मार्च 2022 में दिया गया। तो 20 21 और 21 बाईस, ठीक है। अब ये जो दोनों डेट है, ये डेट है हमारा जो कि वेस्टिंग डेट बोला गया। आगे और पढ़ लेते हैं और क्लियरिटी दिया। At the end of the year first company found hundred employee गए। पहले साल में हमारे पास से सौ एम्प्लॉय छोड़कर चले गए। उसने बोला हमें नहीं चाहिए ESOP पिसोप, हम तो जा रहे हैं भाई। दूसरे साल में सेकंड ईयर के अंदर and at the second year, दूसरे साल में फिर अस्सी एम्प्लॉय बोले भाई हम भी नहीं चाहिए, ये बहुत काम करवाते हैं, हमें नहीं रहना यहाँ पे, हम जा रहे हैं, चले गए। यानी भाई इक्कीस सौ में से एक सौ अस्सी तो चले गए। फिर कहता है तीसरे साल में पाया गया कि एक सौ बानवे चले गए, थर्ड ईयर में वन नाइंटी टू एम्प्लॉय चले गए, ठीक है। अब कहीं ना कहीं तीन साल की बात करी है क्वेश्चन में, थोड़ा सा मैं मिसप्रिंट बोलूंगा। क्यों बोलूंगा? क्योंकि ये थोड़ा सा डेट वेस्टिंग डेट ना इक्कीस तक होना चाहिए था, एक्साइज डेट का एक डेट बढ़ाना चाहिए था, लेकिन अब जो ऐसा क्वेश्चन प्रिंट हुआ था वो है यहां तक होना चाहिए और एक्साइज डेट ये होना चाहिए, तो तीन साल का हमारा वेस्टिंग पीरियड हो जाता, क्योंकि वेस्टिंग पीरियड कौन सा होता है, जितने समय हमें काम करना है। तो इसने बोला तीन साल, तो हम इस डेट को थोड़ा इस ऐसे क्वेश्चन में नजरअंदाज कर रहा हूं मैं इस क्वेश्चन में, बाकी आपको एग्जाम में प्रॉपर मिलेगा और एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। तो देखा जाए तो भैया यहाँ पे हमारे इक्कीस सौ थे, तो पहले साल में हमें जो हिसाब किताब खर्चा बुक करना है, पहले साल में सौ चले गए, तो भैया इक्कीस सौ, इक्कीस सौ हम तो ये मान के चल रहे थे, एक मिनट, तो पहले साल में हमें दो हजार एम्प्लॉय का खर्चा बुक करना होगा, यही बनेगा। अब दूसरे साल में दो हजार थे तो अस्सी और भाग गए, तो दो हजार थे अस्सी और चले गए, तो तीसरे साल में हमें उन्नीस सौ बीस एम्प्लॉय का खर्चा बुक करना होगा। फिर उन्नीस सौ बीस थे और फिर चले गए, कितने चले गए भैया एक सौ बानवे, तो कितने बचे वन सेवन टू एट। तो सत्रह सौ अट्ठाईस एम्प्लॉय जो है वो होने चाहिए थे हमारे पास टोटल, जिसको हमें देना है। लेकिन इसमें से भी बोला भैया सत्रह सौ एम्प्लॉय कह रहे हैं कि हम तो सिर्फ लेंगे, बाकी तो बोल रहे हैं हम लेंगे ही नहीं। क्वेश्चन क्या कहता है, ओनली सेवनटीन हंड्रेड एम्प्लॉय ऑप्शन थर्टी फर्स्ट March दो हज़ार बाईस एक्साइज their option, मतलब कि वो लेने के लिए तैयार है। यानी अट्ठाईस एम्प्लॉय अभी भी ऐसे बच गए हैं जिसको लग रहा था कि देना होगा लेकिन नहीं देना पड़ेगा, तो इसका जो एक्सपेंस है वो कहाँ चला जाता है, जनरल रिजर्व में चला जाता है। The face value of equity 10 per share, compute expense, क्या कह रहा है, कंप्यूट ऑप्शन एक्सपेंस, यानी वही वाला एक्सपेंस जो पूरा निकालते हैं, तो सिर्फ एक्सपेंस ही कंप्यूट करना और कुछ नहीं करना। To be recognise each year, हर साल, बाय फेयर वैल्यू मेथड, तो ये फेयर वैल्यू मेथड का ही पार्ट है। इंट्रिंसिक वैल्यू मैंने देखा आपके सिलेबस में है ही नहीं, इंट्रिंसिक वैल्यू, फेयर वैल्यू, तो फेयर वैल्यू मेथड ही चल रहा है। और कितने लोगों के फोरफीचर हो जाएंगे, मतलब ऐसे कितने शेयर्स होंगे जिसके हमें देने ही नहीं, वो जनरल रिजर्व वाली बात कर रहे हैं। तो कितने, नहीं 28 जिसके हम फोरफीचर कर लेंगे, कितनों के, 28। अब हमें खर्चे को रिकॉग्नाइज करने को बोला गया, तो भैया खर्चा अगर देखा जाए तो 120 के हिसाब से, तो 120 के हिसाब से कितने हो गए, 24 लाख। क्या 24 लाख एक ही साल में जाएगा? नहीं ना, एक साल में तो नहीं जाएगा ना 24 लाख। 24 साल को हम आगे आने वाले 2 सालों में डिवाइड करेंगे, ये साल तो चल ही रहा है, आने वाले 2 सालों में डिवाइड करेंगे। तो इस साल का करंट ईयर का एक्सपेंस जो होगा, करंट ईयर का एक्सपेंस अगर हम इसे 2 से डिवाइड कर दें तो 12 लाख, यानी टोटल खर्चा कितना था, 24 लाख। 24 लाख में से बारह सौ बुक, अ, 12 लाख रुपए तो बुक 2000 है ये। अरे हम ना इसको ना 2000 इंटू में 100, ये गलत हो गया ना, इसको 100 से तो मल्टीप्लाई भूल ही गए करना, हर एम्प्लॉय को 100 देंगे ना तो वो भूल गए हम करना। तो total number of shares employee को कितना दे रहे हैं हम, 100 दे रहे हैं, 100 दे रहे हैं, 100 दे रहे हैं। तो अब आएगा हमारा टोटल नंबर ऑफ शेयर्स 2 लाख, ये नंबर है टोटल, इतने इतने शेयर दिए जाएंगे। किसमें, इसमें, हाँ। अब हम इसको लॉस को बुक करेंगे कितने, 120 से, ये 24 लाख आ गया। अब 120 से तो इस साल कितना आएगा देखो, तेईस लाख, तेईस लाख चार हजार। अगले बार को अगर मैं देखूं 20 लाख, देखिए तो पहले साल अंदाजा था कि 24 लाख का खर्चा है, लेकिन जैसे ही दूसरे साल में पहुंचे, क्योंकि कुछ भाग्य छोड़ के चले गए, तो फिर हमारे खर्चे क्या हो गए, तीसरे साल में और खर्चे क्या हो गए। तो हमें हर साल को इस हिसाब से खर्चे को दिखाना है कि बराबर भी हो जाए और फर्क ना पड़े। तो पहले साल हमारे लिए दो साल के लिए एक्सपेंस बुक करना है, दो साल के लिए, क्योंकि यहाँ पे दो साल दिया हुआ था इसलिए हम दो साल मान के चलेंगे। तो दो साल बुक करना है तो डिवाइड अगर हम दो से कर दें तो एक्सपेंस क्या बुक होगा सर, एक्सपेंस बुक होगा इस साल, यानी टोटल खर्चा कितना था 230 23 लाख। अब पहले साल में 24 लाख था तो 12 बुक कर दिया। इस साल कितना खर्चा है पता चला तेईस लाख चार हजार, तो जिसमें से 12 तो पहले ही बुक हो चुका है। तो अब इस साल हम कितना खर्चा दिखा सकते हैं, इस साल हम खर्चा दिखा सकते हैं कितना, तेईस लाख चार हजार। तो इस साल अब खर्चा हमें दिखाना पड़ेगा ग्यारह एक सौ दस, समझ रहे हो इस कैसे, एक जीरो कम लग गया क्या? हाँ एक जीरो कम लगा है, गड़बड़ हो गया थोड़ा सा भाई, एक जीरो कम, छह जीरो आएंगे, ये ठीक है। 230, यहां भी चार जीरो आएगा, ये ठीक है। ठीक है, तो ये आ गया दो करोड़ चालीस लाख आ गया। तो 120 मतलब 12 आएगा, एक करोड़ बीस लाख है ना, तो 120 लाख कर दिया मैंने। इस साल खर्चा बुक हो गया। अब इस साल टोटल इतने बनते थे जिसमें से 120 लाख तो बुक ही कर चुके हैं, तो इसमें से हमने 120, तो हमारा कितना बचा 230, 4000, दो चार पाँच एक छः, कितने, nine six nine six nine six triple zero. इस साल ये खर्चा, इसको मतलब अब ये हमें इस साल ये बुक करना है और अगले ईयर में तो टोटल ही हो गया। अगले ईयर में देखा जाए तो हमारा टोटल खर्चा ही बुकड हो जाएगा। तो इसके अंदर बस आपको खर्चे बताने थे कि कितने कितने बुक करने हैं। लास्ट में बोला गया कि ऑप्शन कितने फोर फीचर होंगे, तो भैया फोर फीचर ऑप्शन कितने होंगे, 1728 थे, जिसमें से 1700 लोगों ने तो खरीद ही लिया, तो बचे कितने, तो 28 लोगों के फोर फीचर जनरल रिजर्व में चला जाएगा 120 के हिसाब से, यानी 3360 रुपए एक तरीके से जो जनरल रिजर्व में हमारा चला जाएगा। मेरे को 23 में से 12 जाएंगे तो 11 बचना चाहिए ना, है ना, 9 तो नहीं बचेगा, ये थोड़ा सा कैलकुलेशन मिस्टेक है। एक लाख बानवे हजार इंटू एक सौ बीस माइनस, हाँ ग्यारह चालीस आएगा। और इस साल तो भैया पूरा ही खर्चा बुक हो, हो चुका है, हमारे पास खर्चा बचा ही नहीं। एक इस 120, हम खर्चे की बात कर रहे हैं, कितना खर्चा हमें क्या करना है, बुकड करना है, हम उसकी बात कर रहे हैं। अच्छा हाँ आप सही कह रहे हो, क्योंकि ये 28 एम्प्लॉय थे और हर किसी को 100, तो एक जीरो दो जीरो और आ जाए, ये आ जाए। क्योंकि मैंने एक एक मैंने मैं बार बार यही गलती हो रही थी कि मैं एक एम्प्लॉय मान रहा था, लेकिन एक एम्प्लॉय को तो 100 शेयर दिए जा रहे हैं। तो एक इस टाइप का क्वेश्चन आपको 10 ईयर में मिलेगा, उसको टेबुलर फॉर्म में कर रखा है। दोबारा से मैं एक बार आप बोलेंगे तो मैं दोबारा समझा देता हूँ। दोबारा क्या समझाना है कि भैया हमारे फर्स्ट ईयर में 100 एम्प्लॉय चले गए, 80 चले गए और एक सौ बानवे चले गए, इक्कीस सौ इक्कीस सौ शेयर थे तो बचे 2000। अब भैया 2000 बचे तो अगले साल भी 2000 ही बचे, लेकिन 80 और छोड़ गए तो बचे कितने, 1980। भैया 1980 थे तो अगले बार भी 1980 थे, 92 और छोड़ के चले गए तो कितने बचे। आप ये मत समझिएगा कि ये माइनस कर रहे हो तो ये भी माइनस में डिजिट आना चाहिए, वो बस मैंने माइनस करने के लिए यूज किया, ठीक है। अब आगे देखा जाए हर एम्प्लॉय को 100 100 100 दिए गए थे, तो भैया पहले जब फर्स्ट ईयर में थे तो मुझे लग रहा था कि दो लाख दो लाख शेयर दिए जाएंगे। दूसरे साल में पता चला यार दो नहीं एक बानवे दिए जाएंगे। तीसरे साल में पता चला यार एक बानवे नहीं एक बहत्तर आठ सौ दिए जाएंगे। फिर मैंने खर्चे को बुक किया, पहले साल मुझे लगा कि भैया दो करोड़ चालीस लाख का खर्चा होगा, दो साल में डिवाइड कर देंगे तो कितना आ गया एक करोड़ बीस लाख। अगले साल में अगर देखा जाए तो नहीं यार, जो पीछे हम सोचे थे दो करोड़ चालीस लाख, वो तो दो करोड़ तीस लाख चालीस हजार ही बन पाया है, जिसमें से बारह एक करोड़ बीस लाख तो हम पहले ही बुक कर चुके हैं, माइनस करके बाकी ये बच गया। और लास्ट ईयर में तो सारा का सारा हमारा खत्म जब हो ही जाएगा। तो ये था और ये हमारे यहाँ पे ही आ गया था, ठीक है, क्लियर। तो ESOP में जितना हमने करा है ना, बुक के देखो दोनों क्वेश्चंस कर लिए और एक ये एग्जाम वाले भी क्वेश्चंस किए हैं, तो बस आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए तो आप इजीली कर लोगे क्वेश्चंस ESOP के। और ESOP के क्वेश्चन आसान आते हैं, मुश्किल नहीं आते हैं आपके। इसकी जनरल एंट्री नहीं करनी, इसमें बोला जाता पास जनरल एंट्री। अगर ये ऐसा क्वेश्चन आया तो सिर्फ यही करवा के छोड़ेगा आपको, और पहले वाला क्वेश्चन आया तो जनरल एंट्री पूछेगा आपसे। और ये क्वेश्चन ऐसा चैप्टर है नहीं कि आपसे पंद्रह नंबर का क्वेश्चन पूछ ले, वो जब भी पूछेगा तो सात नंबर या पांच नंबर में ही पूछेगा आपसे ये।